सो हेलो गाइस, आज है हमारे पास में Oppo F25 Pro 5G smartphone काफी कमाल की डिजाइन के साथ में आता है। और गाइस इस वाले फोन में आपको बहुत अच्छे अच्छे वॉलपेपर के साथ में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिल जाते हैं, आपको यहाँ पर आइकन पुल डाउन जेस्चर मिल जाता है और आपके जो कैमरे में रिंग लाइट देख रहे हैं ना गाइस, इसे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और गाइस अपने फोन में आप ऐसे डबल टैप करते हैं तो आपका फोन लॉक हो जाता है और आप फिर से डबल टैप करेंगे तो आपका फोन अनलॉक हो जाएगा। और हाँ, आपका फोन ऐसे जेब में रखा है और आपका कोई कॉलिंग वगैरह आ रही है और अब आपको ना अपने फोन को डायरेक्टली कान के पास में लेके चले जाना है, जिससे कि आपका फोन ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएगा। और हाँ गाइस, आप अपने फोन को ना ऐसा दूर रख के इंस्टाग्राम में रील वगैरह और आप यूट्यूब वगैरह भी अपने फोन को बिना टच किए हुए चला सकते हैं दूर से ही हवा में। अब चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। इसी तरह के आपको मैं बहुत सारे फीचर्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं tech to Ahsan channel. So guys पहले फीचर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको हॉट ऐप और हॉट गेम देखने को मिल रहा है, इनको आप डिलीट कर सकते हैं, ऐसे आपको प्रेस करके रखना है और यहाँ पर आप सेटिंग में चले जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद में ये वाला जो ऑप्शन है ना, इसे आप डिसेबल कर लेना। अब डिसेबल करने के बाद में देखो आपका फोन क्लीन हो गया है और अब एड्स वगैरह भी नहीं आने वाली हैं। नेक्स्ट अभी आप देखेंगे ये वाला जो एप्लीकेशन है हमारा, मतलब फोल्डर है, इसे आप छोटा करना चाहते हैं तो छोटा हो, हो जाता है और यदि आप इसे बड़ा करना चाहते हैं तो ऐसा प्रेस करके रखेंगे और इन लार्ज फोल्डर कर देंगे तो ये हमारा फोल्डर बड़ा हो जाएगा। किसी भी फोल्डर को आप इस तरह से बड़ा या छोटा कर पाएंगे। नेक्स्ट अभी देखो गाइस, आपको ना गैलरी में एक नया फीचर्स मिल जाता है, जैसे कि ये वाली फोटो है हमारी, इसका आपको बैकग्राउंड रिमूव करना है तो इस तरह से आप प्रेस करेंगे और आप इसे कहीं पर भी ले जाके रख सकते हैं। और अभी इसे Whatsapp में भी आप शेयर कर सकते हैं या फिर आपको कहीं पर किसी फाइल में सेव करना है इसे, तो वो आप कहीं पर भी इसे सेव कर पाएंगे। नेक्स्ट आपको ना सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद में आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पे चले जाना है। अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि आप यदि मार्केट में कॉलिंग वगैरह कर रहे हैं और आपकी जो नॉइज़ वगैरह बहुत ज़्यादा आती है, गाड़ी की आवाज़ आती है चीं चा करके हॉर्न वगैरह, तो यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद में आपको ये क्लियर वॉइस वाला ऑप्शन मिल जाता है गाइस। यहाँ पर आप देखेंगे ये हमारा डिसेबल है, आपको इसे चालू कर लेना है। आपको क्लियर आवाज़ यहाँ पर आने वाली है यदि आप इसे चालू कर लेते हैं। गाइस जैसे ही मैंने आपको बताया था कि आप अपने फ़ोन को ना दूर से ही पिकअप कर सकते हैं, इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, एडिशनल सेटिंग पे जाना है, जेस्चर एंड मोशन पे जाने के बाद में ईयर जेस्चर आपको मिल जाते हैं। जैसे गाइस आपकी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है, यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ एग्जाम्पल से, आपको इतने दूर में आपका फ़ोन रखना है और ऐसा करना है आपको अपने फ़ोन के सामने ही। यहाँ पर आप देख सकते हैं जेस्चर मेरा किस तरह से है और आप ऐसा ऊपर साइड में करेंगे तो हमारा फ़ोन ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाता है। और यदि आप आपका फ़ोन को दूर से ऐसे कर देंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली म्यूट हो जाएगा। अभी देखो हमारा फ़ोन म्यूट हो गया है, मैं इतनी दूर से अपने फ़ोन को चला पा रहा हूँ। तो गाइस इस तरह से आप बिना टच करे अपने फ़ोन को ना पिकअप कर सकते हैं और या फिर आप उसे म्यूट कर सकते हैं। और इसी तरह आप अपने फ़ोन में यूट्यूब वगैरह चलाना चाहते हैं, स्क्रॉल करना चाहते हैं कोई वीडियो वगैरह, तो यहाँ पर आप देखो मैं इतने दूर से अपने फ़ोन को रखूंगा। अभी आप देख सकते हैं इस तरह से आप करेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है, देख सकते हैं।
इस तरह से आप करते जाएंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली ऊपर या फिर नीचे हो जाता है। ये स्क्रॉल डाउन को चालू बस कर लीजिएगा। इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं कि ये फेसबुक में काम करेगा या फिर यूट्यूब में काम करेगा, यहाँ पर आपको फीचर्स मिल जाएंगे। गाइस अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। आपको ना यहाँ पर एक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है, कोई भी एप्लीकेशन हो सकता है, और इसके बाद में आपको ऐसा थ्री फिंगर से इस तरह से करना है और आपको आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। अब देखेंगे हमारा जो क्रोम है ऊपर साइड में है और नीचे साइड में हमारा मैसेंजर है, तो आप दो एप्लीकेशन एक साथ में चला सकते हैं। अब आपको तीसरा एप्लीकेशन भी खोलना है गाइस एक ही साथ में, तो आप वो भी कर पाएंगे, जिससे कि हमें साइड स्टेटस बार निकालना पड़ेगा। अभी हमारा बंद है, मैं आगे आपको बताऊंगा आप साइड स्टेटस बार कैसे निकाल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस अगले फीचर्स की। आपको फिर से अपने सेटिंग में जाना है, फोन की सेटिंग में, और यहाँ पर आपको जाना है लाइव वॉलपेपर में, और यहाँ पर आपको मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल। यहाँ पर आइएगा, यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। सो गाइस सबसे पहले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। यहाँ पर मेरा पर्सनल फेवरेट ये वाला है, यहाँ पर आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, आपको जो भी पसंद है यहाँ पर आप रख लेना। कार्बन फुटप्रिंट वाला ये ऑप्शन है, इसका नाम दिया गया है। मतलब कि गाइस आप जितना ज़्यादा चलते हैं, आ, मतलब आप पैदल चलेंगे तो उतना ज़्यादा CO2 कम होने वाला है। और ये ना लाइव वॉलपेपर टाइप का है, मतलब ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो हमारे पंछी वगैरह यहाँ पर से ये चलते रहते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में भी। तो आपको जो भी पसंद है वो आप यहाँ पर चूज कर पाएंगे। नेक्स्ट अब गाइस यहाँ पर आपको वॉलपेपर भी बहुत सारे मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे लाइव वॉलपेपर भी मिलते हैं आपको इस तरह का एनिमेशन के साथ में। यहाँ पर आपको ये वाला एनिमेशन देखने को मिलता है वॉलपेपर, ये भी अडेप्टिव वॉलपेपर है। मतलब कि गाइस आप जितना ज़्यादा रनिंग करेंगे, आप पैदल चलेंगे, उतना ज़्यादा ये बढ़ता जाएगा और आपको कुछ इस तरह का लुक देखने को मिलने वाला है। और गाइस यहाँ पर आपको स्टेटिक वॉलपेपर भी मिल जाते हैं इतने सारे, और आपको मोर डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आपको मोर वॉलपेपर का भी ऑप्शन मिल जाता है। और हाँ, अपनी फोटो आप लगाना चाहते हैं एल्बम पर क्लिक करना, तो अपनी फोटो भी यहाँ पर आ जाएगी, गैलरी ओपन हो जाती है, फिर आप अपनी फोटो को भी वॉलपेपर में सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अब गाइस यहाँ पर आपको ना थीम्स भी मिल जाते हैं। आप यदि अपने फ़ोन से बोर हो जाते हैं एक ही थीम्स को चला चला कर, तो यहाँ पर आप ओपन थीम स्टोर कर लेना और बहुत सारे थीम्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद में आपको ना अपने फ़ोन का जो लुक है पूरा चेंज हो जाता है यदि आप थीम चेंज कर लेते हैं तो। नेक्स्ट अब गाइस यहाँ पर आपको आइकन वाला ऑप्शन मिल जाता है। आइकन में क्या होगा, आपके जो मटेरियल साइज का करना है आपको या फिर ये पबल करना है, तो आप यहाँ पर देखेंगे जो आइकन का हमारा स्टाइल वगैरह है वो आप यहाँ से कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपनी मर्जी से। आपको किस तरह के जो आइकन पसंद है वो आप यहाँ पर चूज कर लीजिएगा। और हाँ, थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है अडेप्ट सिस्टम कलर वाला, मतलब ये बीटा में है अभी, आप इसे चालू कर लेते हैं तो जो आपके आइकन है और जो आपका कलर है, मतलब कि यहाँ पर जो आपका यूआई का कलर है उसी तरह के यहाँ पर भी जो आइकन के कलर है ना वैसे हो जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अब गाइस यहाँ पर आपको ना कलर वाला ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि आपको अपने फ़ोन का जो लुक है और जो कलर वगैरह है उनको चेंज करना है तो वो चेंज कर सकते हैं। जैसे गाइस यहाँ पर हमने ये साइलेंट मोड में डाला तो ब्लू कलर आ रहा है, या फिर हम एरोप्लेन मोड में डालेंगे तो ये ब्लू कलर दिख रहा है। आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से देखो मैंने चेंज कर लिया। अब ऊपर साइड में आप देखेंगे तो ग्रीन कलर हो चुका है। तो आप इसी तरह ना किसी भी कलर को यहाँ से चूज कर सकते हैं। और हाँ, एक और यहाँ पर बता दूं मैं आपको, वॉलपेपर कलर्स भी मिल जाता है।
वॉलपेपर कलर मतलब कि गाइस यदि आपने कोई भी वॉलपेपर सेट करके रखा है तो ये ऑटोमेटिकली कलर पिक कर लेगा और उसी के हिसाब से सारे फ़ोन का कलर ये कर देता है। नेक्स्ट, अब गाइस यहाँ पर आपको क्विक सेटिंग मिल जाती है। क्विक सेटिंग मतलब कि ऊपर साइड में जो आपको स्टेटस बार में आ, इसका मॉड्यूल दिख रहा है ना, साइज़ वगैरह, उनका भी आप इसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि हम स्क्वायर कर लेते हैं, ये वाला स्क्वायर कर लिया हमने। अब आप ऊपर साइड में देखेंगे स्क्वायर में आपको ये डब्बे जैसा देखने लगे हैं, तो आप इस तरह से भी इनको स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट, अब गाइस यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, आपको इनमें से जो भी पसंद है फिंगरप्रिंट एनिमेशन वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। मेरे को तो ये पर्सनल में फर्स्ट वाला ही अच्छा लगता है, आपको कौन सा लगता है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अब बात कर लेते हैं अगले फीचर्स की। आपको यहाँ पर एज लाइटिंग मिल जाती है। ये वाला पर्सनल फेवरेट है मेरा गाइस। ये एज लाइटिंग क्या करता है, जैसे कि आपकी कोई इनकमिंग कॉल आती है तो यहाँ पर साइड में एजेस में लाइट जलती है ब्लू कलर की, या फिर आप रेड कलर कर लेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे रेड कलर देखेगा, येलो कलर देखेगा। कोई नोटिफिकेशन आती है, आपका फ़ोन बंद है तो यहाँ पर ये इस तरह से जलती है तो देखने में काफ़ी कमाल का आपका फ़ोन दिखता है। और एक बार आपका दोस्त देखेगा तो पूछेगा ज़रूर से कि ये कौन सा फ़ोन है और ये कौन सा फीचर्स है, तो हाँ उसको क्या करना है, मेरी वीडियो को शेयर कर देना है। तो गाइस अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। अभी आप इस तरह से आधी स्क्रीन में करते हैं तो ये कुछ इस तरह का आएगा और ये आपका सेल्फ निकल के आता है। आधी स्क्रीन में मतलब कि आप इस तरह से करते हैं तो ये सेल्फ निकल के आता है। और आप चाहते हैं कि आपका कंट्रोल पैनल निकल के आ जाए, आधी स्क्रीन में इस तरह से निकल के आ जाए, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर प्रेस करके रखना है और आपको यहाँ पर मोर सेटिंग में जाना है और मोर सेटिंग में जाने के बाद में थोड़ा सा नीचे आएंगे तो swipe down on home screen का ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख पाएंगे आपको ये ना नोटिफिकेशन ड्रावर कर लेना है। नोटिफिकेशन ड्रावर करने के बाद में आप इधर से भी करेंगे, इतना भी आधी स्क्रीन से इस तरह से करेंगे तो आपका जो कंट्रोल पैनल है वो निकल के आ जाएगा। मतलब एक हाथ से फोन चलाते हैं तो इस तरह से आप आसानी से निकाल सकते हैं कंट्रोल पैनल को। नेक्स्ट गाइस आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना है अगले फीचर्स के लिए और आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिलता है home screen and lock screen. यहाँ पर आने के बाद में आपको ना आइकन पुल डाउन जेस्चर मिल जाएगा, आप इसे चालू कर लीजिएगा। अब चालू करने के बाद में क्या होगा, आपका फ़ोन एक हाथ से आप यूज करते हैं और आपको ना इस तरह से ऐसा करना है तो सारे के सारे जो एप्लीकेशन है देख पाएंगे आप नीचे आ जाते हैं, फिर आप इनको ऐसा ओपन कर पाएंगे एक ही हाथ से। अब यदि आप अपने फ़ोन को इस तरह से एक हाथ से चलाएंगे तो ऊपर टच करने में आपको प्रॉब्लम आती है थोड़ी सी, तो आपको बस आइकन पुल डाउन जेस्चर को चालू करने के बाद में ऐसा कर लेना है, फिर आप कोई भी एप्लीकेशन को आसानी से ऐसा पास में ला सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस अगले फीचर्स की। इसके लिए भी आपको फिर से फ़ोन की सेटिंग में ही जाना है, होम स्क्रीन सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको और भी फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे गाइस यहाँ पर डुअल टैप टू लॉक वाला फीचर है, इसे चालू कर लेना। और इसके नीचे एक और ऑप्शन आपको मिलता है dual tap to wake on turn off वाला, इसे भी चालू कर लेना। दो फीचर्स हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। अब दोनों को चालू कर लिया आपने। अब यहाँ पर आप ना होम स्क्रीन में डबल टैप करेंगे तो आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा।
आप फिर से डबल टैप करेंगे तो आपका फ़ोन चालू हो जाएगा, देख सकते हैं आप। नेक्स्ट गाइस आपका फ़ोन यहाँ पर रखा हुआ है टेबल में कहीं पर भी और आप ऐसे उठाते हैं तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली चालू हो जाएगा, देख सकते हैं आप। तो अब मैंने ये कैसे किया है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद में होम स्क्रीन सेटिंग और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर राइट टू बैक वाला ऑप्शन मिल जाएगा। ये वाला ऑप्शन बंद रहता है तो आप इसे चालू कर लेना। चालू करने के बाद में आपका फ़ोन ऐसा बंद है और आपका अपने फ़ोन को जेब में रखा है और आपने निकाला तो वो ऑटोमेटिकली चालू हो जाएगा, देख सकते हैं। आपको पावर बटन भी प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर आप देखेंगे मेन्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका ना कोई रैम नहीं बता रहा है कि आपकी कितनी रैम है और कितनी रैम नहीं है करके। अब इसे आपको चालू करना है तो फ़ोन की सेटिंग में जाना और होम स्क्रीन सेटिंग पे चले जाना, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे रिसेंट टास्क मैनेजर का वाला ऑप्शन है और ये यहाँ से ना जो डिस्प्ले रैम इन्फॉर्मेशन इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में क्या होगा, आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपकी जो रैम वगैरह है वो यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट अब गाइस अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। आपको फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपने देखा होगा आपके फ़ोन को आप नाइट में चार्जिंग में लगा के सो जाते हैं, जिससे कि आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा डैमेज होती है। इसके लिए यहाँ पर आप अलग से फीचर्स दिया गया है स्टॉप चार्जिंग 80%। अभी ये वाला क्या काम करेगा, आपके जो फ़ोन की बैटरी है ना उसे 80% के ऊपर में चार्जिंग नहीं होने देगा, ऑटोमेटिकली ये रोक देगा। मतलब कि आपने अपने फ़ोन को चार्ज में लगा के सो गए हैं तो ये सुबह तक आपके फ़ोन को ना धीरे धीरे चार्ज करेगा, बट आपकी जो बैटरी है डैमेज नहीं होगी। तो इसे चालू कर लेना, या फिर आपको यहाँ पर स्मार्ट चार्जिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है, आप इसे भी चालू कर लेना, जिससे कि ऑटोमेटिकली समझ जाएगा कि आप कितने टाइम में चार्जिंग लगाते हैं, कितने टाइम में आपके फ़ोन को निकाल देते हैं, तो उसके हिसाब से ये चार्ज करेगा और आपकी जो बैटरी को सिक्योर रखने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मोर सेटिंग में जाना है बैटरी के अंदर में ही, और आपको यहाँ पर हाई परफॉर्मेंस मोड भी मिल जाता है। हाई परफॉर्मेंस मोड मतलब कि यदि आप गेमिंग वगैरह करते हैं और गेमिंग में आपको हाई परफॉर्मेंस चाहिए तो यहाँ पर आके आप इसे चालू कर लीजिएगा। नेक्स्ट अब गाइस अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग पे जाना है, Special Features पे जाना है और गाइस यहाँ पर आपको मिलेगा स्मार्ट साइड बार। पर्सनली मैं इसे इस्तेमाल करता हूँ, यूज करता हूँ इसका, और मुझे ये बहुत अच्छा भी लगता है। अब देखेंगे आप यहाँ पर साइड से स्टेटस बार निकाल सकते हैं, जैसे कि आप डायरेक्टली कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कर पाएंगे। जैसे कि हम कैलकुलेटर ओपन करना चाहते हैं तो ये हमारा कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। ये देखो, इसे आप छोटा करना चाहते हैं तो ये छोटा भी हो जाएगा, या फिर इसे साइड में आप हाइड करना चाहते हैं तो ये हाइड भी हो जाता है। नेक्स्ट आपको ना Special Features में ही आना है, आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि फ्लेक्सी विंडो, आप यहाँ पर क्लिक करिएगा और इसे आप चालू कर लेना बटन फ्री मोड को। अब इसके बाद में क्या होगा गाइस, जैसे कि आपने ये एप्लीकेशन ओपन करके रखा है और आप यहाँ पर मेन्यू पे आना और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद में आप ये फ्लोटिंग विंडो में कर लेना। अब ये फ्लोटिंग विंडो में आ चुका है, देख सकते हैं, और इसके बाद में आप दूसरा एप्लीकेशन भी ओपन कर पाएंगे। हमारा क्रोम ब्राउजर भी चालू है और ये हमारा मैसेज भी चालू है, तो यहाँ पर आप दो दो एप्लीकेशन एक साथ में चला सकते हैं। Special Features के अंदर में आपको क्विक लॉन्च वाला ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आप इसको क्लिक करिएगा। क्विक लॉन्च क्या काम का है मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन है और चार पांच आपको यहाँ पर एप्लीकेशन मिल जाते हैं।
अब मैं एक बार आपको अपने फ़ोन को बंद करके बता देता हूँ क्या काम है इसका। अब हमारा फ़ोन लॉक हो गया और हमारा फिंगरप्रिंट इस तरह से रखा है। अब देखो गाइस, मैंने डायरेक्टली अपने फिंगर को जहाँ भी छोड़ूंगा, जैसे कि स्नैपचैट में छोड़ूंगा तो हमारा स्नैपचैट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप एडिट करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि फिर आप इनको सेट कर लेना। जैसे कि आपको यूट्यूब में कुछ सर्च करना है जल्दी से, या फिर आपको कोई फ़ोन पे वगैरह करना है, गूगल पे करना है, तो वो भी आप डायरेक्टली यहाँ पर आके सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस, Special Features के अंदर में ही आपको यहाँ पर किड्स मोड मिल जाता है। किड्स मोड मतलब कि गाइस आपके घर में बच्चे वगैरह हैं तो वो क्या करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन को चलाते रहते हैं, मतलब पढ़ाई के जरिए से, स्टडी के जरिए, मतलब स्टडी बोलकर कुछ भी करते रहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी कमाल का है। आप उनको चूज़ करके दे दो, आप जो एप्लीकेशन उनको परमिशन देना चाहते हैं चलाने के लिए, यहाँ पर आप इनेबल कर लो और इसके बाद में नेक्स्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर आप टाइम भी डाल सकते हैं कि उनको कितने टाइम तक आप फ़ोन देना चाहते हैं। यहाँ पर टाइम सेट करने के बाद में नेक्स्ट कर देना और यहाँ पर कुछ और सेटिंग मिल जाती हैं। अब आप देखेंगे आपका जो चिल्ड्रन मोड होता है यहाँ पर किड्स मोड वो ऑन हो गया है। अब यहाँ पर आपने जो एप्लीकेशन यहाँ पर डाल के रखा है वो एप्लीकेशन बस रहेंगे। इसके बाद में ये बैक भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होने वाला। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ दो एप्लीकेशन बस चलेंगे, इनके अलावा कोई भी एप्लीकेशन नहीं चलेगा। अब आपको नॉर्मल फोन बनाना है तो यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करिएगा, एग्जिट पर क्लिक करना। अब आपका फिंगरप्रिंट डलेगा तभी जाके आपका जो फोन है ना नॉर्मल मोड में आने वाला है। और ये एक बार ऐड करने का ऑप्शन आ जाता है, एक बार बस करने का रहता है। अब इसके बाद में यहाँ पर किड मोड आ गया, अब इसे एक बार ही क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली ये किड्स मोड में चले जाएगा। अब यार ये जो कैमरे में आपको रिंग लाइट देखने को मिल रही है रेड कलर की, आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, ब्लू ग्रीन वगैरह, या फिर आप इसे ना मल्टी कलर में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो चलिए गाइस अब मैं आपको बता देता हूँ आप इसे कैसे अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए यार देखो, पहले से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ में इस वाली वीडियो को शेयर कर देना। अब मैं आपको बता देता हूँ आप ये रिंग लाइट को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आपको ना ऐप मार्केट में जाना है और ऐप मार्केट में जाने के बाद में आप अब यहाँ पर रिंग रिंग एप्लीकेशन सर्च कर लीजिएगा। अब हाँ, मैंने तो पहले से डाउनलोड कर लिया है, ये देखो मैंने डाउनलोड करके रखा है, आप भी डाउनलोड कर लेना। और ये शायद आपके में बंद रहेगा तो आप इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में इसे एडजस्ट कर सकते हैं, इसका कलर वगैरह आप चेंज कर लेंगे, मतलब ब्लू करना है तो रेड करना है, ग्रीन करना है, जो भी आपको करना है यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके बाद में आप जो भी सेट कर लेते हैं कलर वगैरह, फिर वो आप कहीं पर भी जाके देखेंगे तो ग्रीन ही कलर का देखने को मिलेगा। गाइस ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ में अभी आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से यहाँ पर दिख रहा है, तो आप इसे भी ट्राई जरूर से करिएगा। नेक्स्ट गाइस अब आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना है और फोन की सेटिंग में जाने के बाद में एडिशनल सेटिंग में आइएगा। एडिशनल सेटिंग में आने के बाद में आपको वन हैंड वाला ऑप्शन मिलेगा। अब इसे ना आपको चालू कर लेना है। अब चालू करने के लिए बोल रहा है कि ये जो हमारे बटन है इनको हाइड करना पड़ेगा, जो हमारा साइड बार होता है उसे लाना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर देखो बटन जेस्चर पर क्लिक कर लीजिएगा। अब जेस्चर पर क्लिक करने के बाद में ना आप यहाँ पर देखेंगे ये बटन हमारी हाइड हो चुकी है। अब आप इस तरह से करेंगे तो ये बैक होने लगेगा। अब वन हैंड मोड को चालू कर लेना और फिर मैं इसके बाद में आपको इसका यूज बता देता हूँ। अब जैसे गाइस आपने क्रोम ब्राउजर ओपन करके रखा है, अब आपको एक हाथ से अपने फोन को ऊपर साइड में यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। आप नहीं कर पाते हैं एक हाथ से, कैसे आप क्लिक कर लेंगे ऊपर साइड में, तो इसके लिए गाइस आपको अपने फोन में इस तरह से करना है। तो आप देखेंगे आपका फोन हाफ हो जाता है।
अब इसके बाद में आप थ्री डॉट पर क्लिक कर सकते हैं, तो ये बड़े आसानी से काम करता है। तो गाइस I hope कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो में आपको सबसे अच्छा फीचर्स कौन सा लगा कमेंट करके बताओ मुझे, और यदि आप इसका PART 2 चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं PART 2 जल्दी से ड्रॉप कर दूंगा। और इसी में आपको कैमरे के फीचर्स मिल जाते हैं, तो कैमरे के फीचर्स वाली वीडियो आपको यहाँ पर दिखती होगी, इसे भी आप क्लिक करके देख लीजिएगा। और PART 2 आपको यहाँ पर मिल जाएगी, तो आप PART 2 इसमें भी क्लिक करके देख सकते हैं। Thanks for watching this video.